तो आज हम आपके लिए एक न्यू रेस्पी लेके आ गए हैं जो कि है मटका कुलफी और ये कुलफी मार्केट से भी जादा टेश्टी होने वाली है अगर आप इस तरीके से आइस क्रिम बनाते हो तो आपकी कुलफी बहुत ही सौफ्ट और टेश्टी बनेगी तो अभी हमने पेंट में ले लिया है दूद ये एकलो दूद है इसमें पानी नहीं मिलाना है आपको और अभी हमने यहां पर कश्टर्ड पाउडर ले लिया है थोड़ा सा दूद बचा लिया था तो अभी हम इस कश्टर्ड पाउडर में एड करेंगे इसमें पानी एड नहीं करना है द आप यहां पर काजू बादाम ले लिया है इनको अच्छी से कूट लेंगे और अबी हमने यहां सक्कर ले ली है इसको अच्छे से मैंट कर लेंगे मैं करके डालने के बाद सक्कर आईस्क्रीम का टेस्ट बढ़ जाता है इस तरहीकिस अगर आप सक्कर डालते हो तो आपकी आ नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और इसको सक्कर को अच्छे से इसमें मिक्स कर लेगे दूद में तो अभी हमने यहां काजुबाद हम भी डाल दिया तो देख सकते हो हमारा की तो यह अभी बिलकुल रेड़ी हो चुका है अगे में बिलकुल रेडी हो चुका है एक दम गाड़ा हो गया है यह हमारा तो अभी इसको हमें इसको कुल्ड में ढाल देंगे मेरे पास यह कुलड था उसमें डाल देंगा प्लाश्टिक का कोई भी बर्तन हो या फिर डबा उसमें भी जमा सकते हो इसको फ्रीज में रख दिया अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो फ्लीज सेयर कर देना चैनल को सस्क्राइब कर लेना तो हमारी मटका कुल्फी पनके रैडी हो चुकी है थैंक यू सो मच